हुआ है बाहर मिलें हुआ है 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 तो आज हम लोग करने हैं एक छोटी सी चोड़ा सा ब्लॉग बनाने वाले हैं तो सब को पता है कि लखनव में हुनर हाट लगा हुआ है देखते हैं कि क्या के लेने वाले हैं देखते हैं कि क्या की अच्छा लगएगा वही लेंगे और अभी टाइम और हुआ है थोड़ा सा लेट हो गाई हम लोग लेकिन अज दूप निकली कोई अच्छी आदलाज से हैं लखनों कि स्टेडियम के पास आए तो इस सफर में चले आप लोग हमारे साथ, देखते हैं कि वहां पर क्या क्या लगता है, मैं पहली बार जा रही हूँ, मेरा ये पहला विजिट होने वाला है, तो मैं बहुत जादा एक्साइटेड हूँ, वहां पर देखने के लिए कि क्या क्या है, क्या क्या नहीं है, तो च दिखेगा तो यह देखिए यह रही बिल्डिंग और देखो कितना ज्यादा जाम लगा हुआ है काफी भीड है क्योंकि यहां से शायद हमें टर्न लेना है और यह सामने रहा स्टेडियम लखनाव का मोदी जाचा है यहां पर आप लोग देख सकते कितनी जादा भीड लगी हुए अब बहुत जादा ट्रैफिक है आगे तक अब हम लोग सोच रहे हैं कि क्या करें जाएं कि न जाएं और यह रही हमारी इधर गोमती नदी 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 तो शाही बात है बची विका है और वो रहा शाली मार का विब बिल्डिंग जो कि अभी नया प्रोजेक्ट है दिख रहा है तो हम लोग यहां पर जाम में बहुत जादा जाम है आप फसे हुए हैं अभी देखते हैं किते टाइम लगता है यहां से जाने में तो फाइनले पूरे दस मिनट व देली है हमारी अभी देखते हैं कि गाड़ी चलती कब है ओकी गाईज तो हमारी जो गाड़ियां इसलिए रुकी है यानि कि ट्रैफिक इसलिए लगा है क्योंकि हमारे देश के मानिनी यह प्रधान मंत्री मिस्टर नरेंद्रमोधी जी इधर से जा रहे हैं आज हम लोगों ने घर से बाहर निकल के जिंदगी की शाया सबसे बड़ी गलती करत की रख दी है क्योंकि हम जिस भी चौराये पर जा रहे हैं हमें इतनी ट्रैफिक मिल रही है फिर इधर से घूम किया रहे हैं फिर से ट्रैफिक भाई बता दो हमें हम कहां जाएं बता दो आज तो हमें हम कहा जाएं, देखो ही देखो ही, देखो ý देखो कितना ट््रेफिक हैं। यार कियार आज हम लोग जिधर भी जाएं केवलकर यह कोट ट्रैफिक की मिल रहा हैं, मतलब हाज ट्रैफिक सीक्तंप परिशान होगें। आए हैं हमारे माननिय परधान मंत्री जी तो इस वज़े से पूरे लखनों में जगा जगा चक्का जाम हो रखा है मतलब ट्रैफिक हो रखा है तो मुझे पता ही नहीं था वर्नमे ना आती आज सव एक घंटे के बाद ट्रैफिक से निकले हुए है जां से निकले हुए है तो अभी देखते हैं हम लोग जाते हैं कि नहीं जाते क्योंकि अभी थोड़ा सा टाइम है थोड़ा सा दूर है और आज का तो प्लान मतलब बहुत ही बगवास रहा तो गाइस फाइनली हम लोग यहां पे पहुँच चुके हैं इतनी कश्ट उठाने के बाद पूरे लगवग मुझे लगता है शायद पौने दो घंटे के बाद हम लोग यहां तक पहुच गए हैं हम लोग एक बार बीच में प्लान किये थे कि मैं वापिस भी चले जाओं मेर क्योंकि बिलकुल आने का मन नहीं कर रहा था क्योंकि और लेडी में गाड़ी में बैठे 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 बोर हो चुकी थी ठक चुकी थी लेकिन फिर हस्बिन ने बोला कि आज लास्ट डे है चल पड़ो वरना फिर नहीं आप आओगी और वहां के हम लोग गए तो इतनी ज बहुत ज्यादा भीड़ थी तो फामिली हम लोगों ने ये अंदर एंट्री कर लिए थोड़ा सब्सक्राइब लाइन पर ही हमको खड़ा रहना पड़ा था वहां पर क्योंकि भीड़ बहुत ज्यादा थी तो आप भीड़ देख सकते हैं कि इतनी ज्यादा भीड़ती अगर आप बच्चों को ऐसी जवह पर लेके जाते हैं तो प्रीज उनका अच्छे से ध्यान रखें क्योंकि कुछ भी हो सकता है और आप देख सकते हैं कि यहां पर कितनी अच्छे च्छी मूर्तियां लगाएंगे ती जो गाओं के इशान होते हैं जो ऐसी चीज़े बनात अच्छ के और फितल के यह सारे जो है बारतान और तूजा की चीज़ें बहुत ही सुंदर सुंदर डिजाइन में ती और कि बहुत दूर दूर से में वीडियो बना रही थी एक तम अंदर क्योंकि इतनी जादा लाहीने लगी थी भी लगी थी कि मैं लगुल अंदर जाही पारे थी और यहां पर यह हो रहा था कुछ प्रोग्राम क्योंकि बहुत सारे सेलिब्रीटी भी आ रहे थे और जिस दिन में गई थे उस दिन शायद पंकच उतास जो की सिंगर है वो आए थे लिए मिटी का बरतन आप देख सकते हैं किकना खुब सुरत था और यहां पे कुप कर वग़ड़ा भी था जूत की बैंग बास अब इंग अगर मैं आप उन इसे जयाख वाह अगर मैं अच्छे थे लेकिन अगर मैं प्राइस की बात करो तो यह थोड़ा महंगे थे हाला कि यह जो सारी चीज़े हैं आपको अर्राजन पर उनकी मिल जाती है उनने बताया था और यह कुछ चीनी नुटी के बरतन जो कि आपके डेकोरेशन के लिए भी यहां पर बहुत सारी चीज़े थी कुप सुरत कुप सुरत और किच तो इन्होंने बोला था कि अगर आप इसे थोड़ा सा सस्ते में लेना चाहते हैं तो आप अमेजन पर ले सकते हैं वहाँ पे थोड़ा कम रेट लेखा अब लोग देख सकते हैं और मतलब इतनी जाधा विर है कि यहां पर खड़े होना मुश्किल है और हम लोग बिल्कुल भीड से आप पीछे देखे मेरे कितनी जाधा विर और हम लोग भीड से थोड़ा हागे-ागे रह रह रहे हैं तो तो फ्रेंस फाइनली हम लोग अभी निकल गया है और अभी नौ बचने माले हैं तो जो है काफी टाइम हो गया है और अभी हम रास्ते में थोड़ा सा मैं कुछ खाओं पीऊंगी उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे घर और काफी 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 टाइम लग लगी बहुत जादा भीड था हम लोगोंने बह बहुत जादा लेट हूँ बहुत सारे लोग आप लोगोंने देख भी चुका होगा तो नेक्स्ट येर में थोड़ा सा पहले जाने की कोशिश करूंगी और अभी रात भी हो गई क्योंकि बहुत जादा ट्रैफिक था आज आज आपको पता ही जैसे मैंने पहले बताया नि इतना जाम है आज जिदर जाओ उधर तो चलिए बाई बाई टाटा गुड़नाइट बाई